हाँ जी गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, हेलो, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के साथ बात करूंगा उन सर्विसेज के बारे में जिसके ऊपर सबसे पहले टैक्स इंट्रोड्यूस किया गया था। देखिए, जो सर्विसेज के ऊपर टैक्स इंट्रोड्यूस किया गया था वो 1994 के अंदर किया गया था through the chapter 5 in the finance act. Chapter 5 को इंसर्ट किया गया finance act के अंदर। उसके बाद सो जब ये शुरू हुआ सर्विस का माहौल की भी सर्विसेज की चार्ज लगेगी, तो तीन चीजें थी, telephone, stock broker and general insurance. इन तीन चीजों के ऊपर शुरू में जो थी सर्विस चार्जेस लग रहे थे, service tax लग रहा था। जनरल इंश्योरेंस पे लगता था, जैसे कि भी अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट है, जैसे कि भी आप कार इंश्योरेंस करवाते हैं, बाइक इंश्योरेंस करवाते हैं, वो स्टॉक ब्रोकर्स आपको पता है, एंड टेलीफोन सर्विसेज जो कि आप यूज करते थे उसके ऊपर भी service tax लगता था। इसके बाद हर साल, अ, 1994 के हर साल बाद ये एक्ट अमेंड हुआ और इसके अंदर till 2012 and till now, like maybe there are, there are more than these services, पर अभी 2012 तक 119 सर्विसेज थी जो कि डिफाइन की गई हैं as an taxable services. Taxable services वो सर्विसेज हैं जो कि टैक्सेबल हैं अंडर सेक्शन 66B, and जो ये टैक्स लगेगा ये लगेगा 12% rate of the value of all the services other than the negative list services. ठीक है, सो ये जो एक्ट था इसने एक कंसेप्ट को और इंट्रोड्यूस किया जो कि हमने नेगेटिव लिस्ट के बारे में भी थोड़ी देर अभी बात करी है। तो नेगेटिव लिस्ट का मतलब ये है कि भी कोई भी एक्टिविटी अगर मीट कर रही है with the characteristics of services जो कि डिफाइन कर रखी हैं इस एक्ट के अंदर, वो टैक्सेबल होंगी अनलेस वो स्पेसिफाइड कर रखी है नेगेटिव लिस्ट के अंदर। अगर नेगेटिव लिस्ट के अंदर जो भी सर्विसेज, अ, एनलिस्ट कर रखी हैं उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं है, कोई भी टैक्स आपको नहीं करना है पे। अगर हम मीनिंग ऑफ सर्विसेज की बात करें तो देखिए, मीनिंग ऑफ सर्विसेज का मतलब है a system under which public needs are supplied. Public needs जो है वो सप्लाई की जा रही हैं as transport, communication and electricity etcetera, ये सर्विस है। पर as per the clause 44 of section 65 clause B of finance act 1994 जो सर्विस है इसे डिफाइन किया गया है, क्या है कि भी जो सर्विस है ये एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि कैरी आउट करी जा रही है किसी पर्सन द्वारा for another person for consideration. Consideration के लिए वो बंदा दूसरे बंदे का काम कर रहा है। और ये जो सर्विसेज होंगी वो कौन सी सर्विसेज हैं, वो डिक्लेयर्ड सर्विसेज हैं, पर इसमें क्या नहीं इंक्लूड होगा, वो कुछ इंक्लूड नहीं होगा अगर सिर्फ और सिर्फ transfer of title of goods हो रहा है किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी का by way of sale, gift और एनी अदर मैनर, तो यहाँ पर ये चीज सर्विसेज के अंदर नहीं आएगी। कोई भी डीम्ड सेल थी under the clause for 29A of article 366 of Indian constitution, अगर कोई ट्रांजेक्शन इन मनी है या फिर कोई एक्शनेबल क्लेम है, एक्शनेबल क्लेम का मीनिंग होगा section 3 of transfer of property act के अंदर जो मीनिंग है वो एक्शनेबल क्लेम होगा। अगर कोई सर्विस किसी एम्प्लॉय द्वारा किसी एम्प्लॉयर को दी जा रही है in relation to his employment, then it will not come in services. Fees taken in any court और ट्रिब्यूनल, तो वो सर्विसेज के अंदर नहीं आएंगी। अब इस सेक्शन के अंदर एक्सप्लेनेशन 1 है जो कि कहता है कि भी ड्यूटीज परफॉर्म्ड बाय पर्सन, अगर वो कोई भी पोस्ट होल्ड कर रहा है under the provision of this constitution, under the Indian constitution, तो वो सर्विसेज के अंदर नहीं आएगा। इसके अंदर वो एक्टिविटी इंक्लूड नहीं होगी जो रिलेट कर रही होगी मनी या फिर उसकी कन्वर्जन से लेकर, वो एक्टिविटी सर्विसेज के अंदर नहीं आएगी। एक्सप्लेनेशन 3 जो है वो कह रही है कि भी अगर कोई अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन है या फिर कोई बॉडी ऑफ पर्सन है तो उनको ट्रीट किया जाएगा एज एन डिस्टिंक्ट पर्सन। और अगर एस्टेब्लिशमेंट है किसी पर्सन की और वो किसी एक है एस्टेब्लिशमेंट उसकी टैक्सेबल टेरिटरी के अंदर और दूसरी है नॉन टैक्सेबल टेरिटरी के अंदर, तो भी उसे ट्रीट किया जाएगा as an establishment of a distinct person like other person की ये एस्टेब्लिशमेंट है। एक्सप्लेनेशन नंबर 4 जो है सेक्शन के अंदर वो कहते हैं अगर कोई पर्सन कैरी कर रहा है बिजनेस को through the branch of agency और एनी और इन एनी टेरिटरी, वो ट्रीट किया जाएगा कि भी माना जाएगा कि भी वो जो एस्टेब्लिशमेंट है उस टेरिटरी के अंदर है। सेक्शन 66 डी जो बात करता है वो बात करता है नेगेटिव लिस्ट के अंदर। इसके अंदर लिस्ट ऑफ सर्विसेज हैं जो कि एग्जाम्प्ट कर रखी हैं from tax under this act, और यहां पर टोटल 17 सर्विसेज हैं नेगेटिव लिस्ट के अंदर जहां पर आपको टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है, जहां पर आपको service tax नहीं लगता है। जैसे कि कोई सर्विस अगर गवर्नमेंट या फिर किसी लोकल अथॉरिटी द्वारा दी जा रही है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा कोई सर्विस आपको प्रोवाइड की जा रही है, फॉरेन डिप्लोमेटिक मिशन है कोई जो कि लोकेट है इंडिया के अंदर, उसके ऊपर कोई सर्विस चार्ज नहीं है। कोई भी सर्विस जो रिलेट कर रही है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस से, जैसे कि हार्वेस्टिंग होगी, कल्टीवेशन होगी, थ्रेशिंग होगी, प्लांट टेस्टिंग होगी, तो यहाँ पर आपके कोई सर्विस चार्जेस नहीं लगेंगे। ऐसी और भी बहुत सी सर्विसेज हैं, इसके अंदर 17 सर्विसेज हैं, तो मैं कुछ ही का नाम लूंगा ताकि आप खुद भी कुछ रिसर्च कर सकें। ट्रेडिंग ऑफ गुड्स अगर है तो उस पर कोई service tax नहीं है। अगर कोई प्रोसेस जो सिर्फ manufacturing, production of good selling है या फिर, अ, सेलिंग ऑफ स्पेस या टाइम स्लॉट्स हैं जो कि एडवर्टाइजमेंट के लिए है, पर इसमें अगर एडवर्टाइजमेंट थ्रू ब्रॉडकास्ट और रेडियो हो रही है तो वो सर्विस चार्ज टैक्स लगेगा, नहीं तो अगर आप टाइम स्लॉट्स या स्पेस ले रहे हैं तो उसके ऊपर कोई service tax नहीं है।
अगर आप कोई भी ब्रिज या फिर कोई रोड यूज कर रहे हैं through the payment of toll charges तो वहाँ पे कोई सर्विस चार्ज नहीं है। बैटिंग, गैम्बलिंग और लॉटरी के अंदर कोई सर्विस टैक्स पे नहीं करने का है। अगर आप किसी एंट्री टू एंटरटेनमेंट इवेंट कर रहे हैं या फिर एक्सेस कर रहे हैं किसी अम्यूजमेंट फैसिलिटीज के अंदर तो वहाँ पे कोई सर्विस टैक्स नहीं है कि भी आप एंट्री कर रहे हैं। दिस इज वाई ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटीज के ऊपर भी कोई सर्विस टैक्स नहीं है। सर्विस जो रिलेट कर रही है एजुकेशन के ऊपर उसके ऊपर कोई सर्विस टैक्स नहीं है। सर्विस अगर प्रोवाइड की जा रही है by way of renting of residential dwelling for use of as a residence, अगर एज ए रेजिडेंस आप उसे यूज कर रहे हैं तो उस पर कोई सर्विस टैक्स नहीं है। अगर कोई स्पेसिफिक फाइनेंशियल सर्विसेज अगर कोई प्रोवाइड की उसके ऊपर सर्विस जो कि रिलेट कर रही है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर से तो उसके ऊपर कोई सर्विस टैक्स नहीं लगेगा। अगर सर्विस रिलेट कर रही है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स से तो उसके ऊपर कोई सर्विसेज टैक्स नहीं लगेगा। ऐसे ही जैसे फ्यूनरल हो गया, ब्यूरल हो गया, मॉर्चरी सर्विसेज होगी या फिर आ, किसी डिसीज्ड को ट्रांसपोर्टेशन के अंदर शमशान घाट तक लेके जाना, उसके ऊपर कोई सर्विस टैक्स नहीं लगेगा। ऐसे ही जो सेक्शन 66 ई है वो बात करता है डिक्लेयर्ड सर्विसेज के बारे में और इसके अंदर टोटल ऐसी 10 सर्विसेज बता रखी हैं जो कि टैक्सेबल होंगी, जो कि टैक्सेबल हैं अंडर दिस एक्ट। अगर आप रेंट कर रहे हैं इमूवेबल प्रॉपर्टी को तो सर्विस टैक्स लगेगा। अगर कंस्ट्रक्शन ऑफ अ कॉम्प्लेक्स हुआ है, बिल्डिंग, सिविल स्ट्रक्चर कोई भी क्रिएट किया गया है तो उसके ऊपर टैक्स लगेगा। अगर आप किसी को temporary use of intellectual property rights की सर्विसेज दे रहे हैं तो उसके ऊपर टैक्स लगेगा। किसी भी तरह की डेवलपमेंट करवा रहे हैं, एनहांसमेंट करवा रहे हैं, इंप्लीमेंटेशन ऑफ सॉफ्टवेयर करवा रहे हैं तो उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा। किसी भी तरह का काम करने के लिए हाँ कर रहे हैं ना कर रहे हैं तो उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा। किसी तरह की सप्लाई कर रहे हैं प्रॉपर्टी की, supply of property without the transfer of right to use, तो आप उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगवा लगा लगेगा, एक्चुअली उसके ऊपर पे करना पड़ेगा। और अगर आप डिलीवरी ऑफ गुड्स कर रहे हैं थ्रू हायर और परचेज, उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा। वर्क कॉन्ट्रैक्ट है किसी का तो सर्विस चार्जेस हैं। Service of supply of food और ड्रिंक्स, मान लीजिए जैसे आप रेस्टोरेंट में खाना पीना कर रहे हैं तो वहां पे सर्विस टैक्स लगेगा। Right to use of spectrum, कोई रेडियो फ्रिक्वेंसी को यूज कर रहे हैं फॉर अ वाइल तो उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा। सो ये था finance act 1994 के चैप्टर 5 जो कि इसके अंदर इंसर्ट किया गया था, जिसके अंदर बताया गया कि भी किन सर्विसेज के ऊपर टैक्स लगता है, किन के ऊपर नहीं लगता है, जिसके अंदर हमने मीनिंग ऑफ सर्विसेज को देखा, जिसके अंदर हमने डिक्लेयर्ड सर्विसेज के बारे में जाना, नेगेटिव लिस्ट के बारे में जाना, कौन सी सर्विसेज टैक्सेबल हैं, कौन सी सर्विसेज टैक्सेबल नहीं है, कितना टैक्स लगेगा, ये हमने डिस्कस किया है finance act 1994 चैप्टर 5 के बारे में। आगे इससे जो रिलेटेड वीडियो होगी जल्द ही डालेंगे जब भी समय लगा। Thank you very much, keep watching, subscribe to the channel for more updates.